हेलो फ्रेंड एक बाफ फिर आपका स्वागत है कंचन लाइफलाइन चनल पर आज मैं सुप्रा केल प्रो प्लस टेबलेट की जनकारी लेकर आई हूँ यह सुप्रा कल प्रो प्लस टेबलेट में ऐसे तत्वा होते हैं जो औस्टियो पीनिया औस्टियो पॉरोसिस गठिया और फैक्चर के इलाज में उप्योगी होते हैं इसमें केल्शियम होता है जो हड्डियों के निर्वान और उन्हें बनाये रखने के लिए अवश्यक होता है साथ-चान का सब्und 23 इसके मुख्य समागरियां इसके फैदों के विएरे में बात की जाए तो हड़ियों के तूटने को रोकने के लिए केल्शियम की ऑषिक्ता होती है औ और सुप्रा-कल्प्रो प्लस उन लोगों में कम रकत केल्शियम के इसतर को रोकने या उनका इलाज करने के लिए उप्योग किया जाता है जिन्हें अपने आहार से पर्याप्त केल्शियम नहीं मिलता सुप्राकल प्रो प्लस में विटामिन D3 का उप्योग कम कैल्शियम के इस्तर और उच्छ फास्फेट के इस्तर के इलाज के लिए किया जाता है यह शरीर को भोजन और अन्या आहार पूरक से अधिक कैल्शियम को और शोशित करने में मदद करता है सुप्राकल प्रोप्लस का उप्योग आहार पूरक के रूप में किया जा सकता है जो शरीर को अतिरिक्त केल्शियम प्रदान करता है और चिकितसक द्वारा निर्देशित के रूप में इसका उप्योग करें और उप्योग करने से पहले लेवल को जरूर पढ़ लें साथ ही बच्चों की पहुत से दूर रखें और चिकितसक की देखरेक में इसका उप्योग करें इस टेबलेट का उप्योग हड्डियों और दांतों को मजबूत बनाने और ऑस्टियो परोसिस और ऑस्टियो मेलेशिया जैसे इस्थितियों का इलाज करने के लिए किया जाता है यह है टेबलेट केलशियों साइटरेट विटामिन डी थ्री मैगनेशियम और जिंक जैसे पोशक ततों का सप्लिमेंट है केल्शियम साइटरेट सबसे अच्छा अब्जार्ब केल्शियम है जो हड्डियों की मिनरल डेंसिटी को बढ़ाता है और हड्डियों के निर्मान और मेंटनेंस में मदद करता है विटामिन D3 केल्शियम और फासफोरस के उपयोग के लिए जम्यदार होता है जिंक कोशिका के स्वास्ता में सुधार करता है और शरीर के प्रतिरक्षा इस तर को बढ़ाता है डॉक्टर दिन में एक बार एक टेबलेट को लेने के लिए निर्देशित कर सकते हैं इस टेबलेट के डोज के लिए आपको अपने डॉक्टर से परामर्श लेना चाहिए बिना डॉक्टर के परामर्श के आपको किसी भी दवा का सेवन नहीं करना चाहिए इस दवा को हमेशा वैसा ही लें जैसा कि आपके डॉक्टर ने आपको बताया है टेबलेट को तोड़े या कुछले नहीं इसे सीधा पानी के साथ निगल लें टेबलेट का सेवन भोजन के साथ या बिना भोजन के भी किया जा सकता है टेबलेट की डोज बिना डॉक्टरी सलहा के ना तो घटाएं और ना ही बढ़ाएं दवा का प्रभाव एक सप्ता के भीतर ही दिखने लगेगा लेकिन डॉक्टर ने आपको जितने समय दवा के सिवन के लिए सलहा दी है तब तक दवा लेना जारी रखें कितने समय तक टेबलेट का प्रयोग करने की जरत है इसके बारे में जानकारी के लिए डॉक्टर से सलहा जरूर ले इस दवा का उप्योग करने से पहले अपने डॉक्टर को अपने पहले से दवाओं की वर्तमान सुची काउंटर प्रोड़क्टर जैसे विटामिन, हर्बल सप्लिमेंट, अलरजी या पहले से मौझूद बिमारियों और वर्तमान स्वास्त इस्तियों जैसे गर भावस्ता, अगामी सर्जरी आदी के बारे में जरूर सुचित करें कुछ स्वास्त इस्तियां दवा के साइड इफेक्ट के प्रती अधिक सवेंदन चिल बना सकती है अपने डॉक्टर को बताएं, यदि आपकी इस्तिय वैसे ही बनी रहती है या उससे खराब होती है तो साथी, अगर मधुमें आतों की बिमारी, हिर्दे रोग या किड्नी की बिमारी है तो दवा का उपयोग में बहुत सावधानी बरतने की जरूरत है साथी, पैराथाराइड गरंथी विकार वाले रोगियों को यह टेबलेट लेने की सलहा नहीं दी जाती है अगर गर्भती है या गर्भती होने की प्लानिंग कर रही है तो दवा के इस्तमाल के दौराण गर्भधारण कर लेती है तो डॉप्तर को जरूर्व तुरंट बताएं इसके कुछ side effect होते हैं लेकिन हमेशा नहीं होते हैं और यदि कुछ side effect होते हैं और तुरंत ही समाप्त नहीं होते हैं तो इस tablet को लेना छोड़ें और डॉक्टर की सलहा ले इसके कुछ side effect जैसे दुरबलता, अत्यधिक प्यास लगना, कब्ज, भ्रम की स्थिति, समानिय ठकान, पेट दर्द, भूख में कमी और मास पेशियों में कमजोरी और जी में चलना, पेट खराब होना या पेट में जलन, बुखार, गले में खराश या ठंड लगना, मुँ मे शाले, पेट फूलना या मेगनेशियम की कमी इस तरीके के दुश प्रभाव होते हैं, और जल्दी समाप्त नहीं होते हैं, तो आप इस टेबलेट को लेना बन करें, और डॉक्टर की सलहा लें, तो फेंड इस तरह से सुपराकल प्रो प्लस टेबलेट की जानकारी यहीं प आसके धन्यवाद.